हेलो फ्रेंड्स, कितनी बार आपको ऐसे महसूस होता है कि आपकी आंखें फ्रेश नहीं लग रही हैं, आंखों में एक लाली है, उठने के बाद सुबह ऐसे लगता है जैसे आंखों में कुछ गड़ रहा हो। ये सारे सिम्टम्स हैं Dry Eyes के। मैं Dr Manjusha Shrivastava, lifeblyss, आज आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ Dry Eyes के बारे में। इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। इंडियन जर्नल ऑफ ऑफ्थैल्मोलॉजी के सर्वे के अनुसार भारत में 30 से 35% लोग Dry Eyes की बीमारी से ग्रस्त है। Dry Eyes के बारे में आपको अच्छे से समझाने के लिए मैंने इस वीडियो को दो हिस्सों में डिवाइड किया है। पहले हिस्से में मैं आपको वो सात कॉमन कारण बताऊंगी जिनकी वजह से Dry Eyes होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और अगले हिस्से में हम बात करेंगे कुछ सात प्रिवेंटिव टिप्स के बारे में जिनसे आप Dry Eyes की बीमारी से बच सकते हैं, और अंत में बात करेंगे कुछ ट्रीटमेंट के बारे में। आइए बात करते हैं Dry Eyes के कारणों के बारे में। अगर आपकी उम्र 50 साल से ऊपर है या आप पोस्ट मेनोपॉजल महिला हैं या आपका मोबाइल या screen time बहुत ज़्यादा है या आप किसी सिस्टमिक बीमारी से ग्रस्त हैं जैसे कि डायबिटीज़, हाइपोथायरॉयडिज्म, ल्यूपस, आर्थराइटिस, या आप किसी पर्टिकुलर Medication ले रहे हैं डिप्रेशन या हाइपरटेंशन के लिए, या आप एक रेगुलर Contact Lens User हैं, या आपने अपनी लैसिक की सर्जरी कराई है, तो ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन होती हैं Dry Eyes के लिए। आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि अपनी आंखों का एक नॉर्मल प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म क्या होता है और क्या होने से Dry Eyes के सिम्टम्स आने लगते हैं। अपनी आंखों के आगे के पर्दे पर एक परत होती है जिसे टीयर फिल्म कहा जाता है। ये टीयर फिल्म तीन हिस्सों में डिवाइडेड है। सबसे बाहरी जो लेयर होता है वो लिपिड लेयर होता है, बीच का लेयर पानी का होता है और सबसे अंदरूनी लेयर म्यूसिन का होता है। ये लेयर आंख के आगे के पर्दे को ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करता है और उसे प्रोटेक्शन भी देता है। सबसे बाहरी जो लेयर है लिपिड लेयर, वो आंखों के पलकों में स्थित मेमोमियन ग्लैंड से रिलीज होता है। अगर किसी वजह से ये मेमोमियन ग्लैंड्स उस लिपिड लेयर को प्रॉपर मात्रा में ना प्रोड्यूस कर सके या उसे आगे के पर्दे तक न पहुंचा सके, तो जो बीच का पानी का लेयर होता है ये डायरेक्टली बाहर एक्सपोज हो जाता है और इसकी वजह से आंखों में खुश्की महसूस होने लगती है, आंखों में रेडनेस आने लगता है और धीरे-धीरे पेशेंट को Dry Eyes के सिम्टम्स आने लगते हैं। अब बात करते हैं Dry Eyes के कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। अगर Dry Eyes राइट टाइम पे ट्रीट ना किए गए तो उसके काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं।
जैसे कि conjunctivitis, headache, contact lens tolerate ना कर पाना, ड्राइविंग में डिफ़िकल्टी होना, आंखें खुली रखने में डिफ़िकल्टी होना और अगर ये बीमारी बढ़ जाती है तो आंखों के आगे के पर्दे पर ज़ख्म हो सकती है, जैसे कि कॉर्नियल अल्सर्स या अब्रेशंस। तो Dry Eyes के सिम्टम्स को निगलेक्ट ना करें और कोई भी आपको आंखों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो अपने आई डॉक्टर से ज़रूर कांटेक्ट करें। अब मैं आपको बताऊंगी कुछ सात आसान टिप्स जिनको फॉलो करके आप Dry Eyes की बीमारी से बच सकते हैं। धूल मिट्टी और धूप की जगह पर जाते समय आंखों पर चश्मा होना ज़रूरी है। अगर आपका screen time ज़्यादा है तो इसे नियंत्रण में रखिए। स्क्रीन की लाइट को हमेशा कम रखिए। एयर कंडीशनर, हेयर ड्रायर और पंखे की हवा डायरेक्टली आंखों पर ना आने दें। स्मोकिंग, अल्कोहल और कोल्ड ड्रिंक्स का सेवन ना करें। आंखों की हेल्थ के लिए पानी बहुत ज़रूरी है। दिन में कम से कम सात से आठ ग्लास पानी लेना चाहिए। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का सेवन Dry Eyes में बहुत मदद करता है और साथ ही एक अच्छी नींद आंखों के लिए बहुत ज़रूरी होती है। प्रिवेंटिव मेजर्स फॉलो करने के बाद भी अगर सिम्टम्स परसिस्टेंट हो तो ऐसे पेशेंट्स में ट्रीटमेंट प्लान किया जाता है। Dry Eyes के ट्रीटमेंट में सबसे पहले नाम आता है ल्यूब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स का। ये इजीली मार्केट में अवेलेबल है। कुछ पेशेंट्स को ल्यूब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स में के प्रिजर्वेटिव से तकलीफ होती है, तो ऐसे पेशेंट्स के लिए प्रिजर्वेटिव फ्री आई ड्रॉप्स भी अवेलेबल हैं। अगर इनसे फ़र्क ना पड़े तो advance line of treatment plan किया जाता है। इसमें यूज़ किए जाते हैं पंक्टल प्लग्स, जो एक स्टॉपर की तरह होते हैं, जो नेजोलैक्रिमल डक्ट को ब्लॉक करते हैं और आंखों की परत पर आंसुओं के लेयर को ज़्यादा देर तक बनाए रखते हैं। लिपिफ्लो या आईपीएल यानी intense pulse light therapy meibomian glands को एक्टिवेट करते हैं और लिपिड के लेयर को बनाने में हेल्प करते हैं। मार्केट में कई प्रकार के आई मास्क भी अवेलेबल है, जिनको गर्म कर कर आंखों पर रखने से काफ़ी फ़ायदा होता है। फ्रेंड्स, किसी ने खूब कहा है, दुनिया बहुत बड़ी और सुंदर है और अंधेरा होने से पहले मुझे इसे जी भर के देखना है। अपने आंखों का ख्याल हमें खुद रखना है। हमारा मिशन आपका हेल्दी विजन।